नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। एक मोस्ट अवेटेड न्यूज़ जो आपके लिए थी वो आ गई है। अलॉटमेंट जो लेटर थे वो जारी हो गए हैं Uttar Pradesh state medical faculty की तरफ से। तो आइए समझते हैं कि ये किस प्रकार आप डाउनलोड कर पाएंगे अपना Allotmentletter, क्या-क्या चीज़ें ले जाना है, सब समझते हैं एक एक पॉइंट को इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए, सबसे पहले आप Uttar Pradesh state medical faculty की साइट को ओपन कर लीजिए। आप इसको जानते हैं, यहाँ ओपन करते हैं तो आपको लिंक ब्लिंक करता हुआ दिखता है। इस लिंक पर जब आप जाएंगे, टच करेंगे इसको, तो आपको एक नया इंटरफेस यहाँ पर देता है। देखिए, इसको यहाँ टच कर दीजिए, ये अपना एक नया इंटरफेस आपको अपलोड करके दे देता है। यहाँ समझिए, देखिए यहाँ से आपका जो चॉइस प्रेफरेंसेस का था वो यहाँ से हट गया है। अब यहाँ पर आपको देखिए ये आ गया है कि संयुक्त paramedical प्रवेश 2020 में चयनित अभ्यर्थियों के आवंटन पत्र उपलब्ध हैं। प्रवेश की तिथि, आपकी प्रवेश तिथि मेन है ये, ये समझिए 16/12 से लेके 24/12/2020 तक है। विस्तृत विवरण अभ्यर्थी के आवंटन पत्र पे है। तो आवंटन पत्र के लिए जो आपको करना है, आवंटन पत्र आप कैसे क्लिक करेंगे, देखिए यहीं से आप यहाँ क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको नए इंटरफेस पर ये ले जाएगा। इसको आप क्लिक करिए, आगे पेज आपका खुलेगा और आप लॉगिन आईडी आपसे मांगेगा और लॉगिन आईडी मांगने के बाद ये लॉगिन आईडी मांगेगा और इसमें आप भरने के बाद आप सीधा उसके डैशबोर्ड पर, अपने डैशबोर्ड पर चले जाएंगे जो आपका होगा। यानी आप लॉगिन आईडी और पासवर्ड भरने के बाद सीधा देखिए डैशबोर्ड पर आप चले जाएंगे और नीचे की तरफ आप देखेंगे, यहाँ पर आप समझिए इस जगह पर आपको Allotmentletter जो है जारी कर दिए गए हैं। यहाँ जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा और इस इंटरफेस में आप ओपन वाले पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओपन वाले पर क्लिक करेंगे और ये डाउनलोड हो जाएगा, आपके मोबाइल में ही डाउनलोड हो जाएगा, कहीं जाने की जरूरत नहीं। डाउनलोड मोबाइल में कर लीजिए, जाके साइबर कैफे से प्रिंट आउट निकालवा लीजिए। तो ये Allotmentletter यहाँ से आपको मिल जाएगा। देखिए ये Allotmentletter यहाँ डाउनलोड हो रहा है। देखिए ये डाउनलोड हो गया और आपको इस तरीके का स्टार्टिंग में लिखा हुआ संयुक्त paramedical प्रवेश प्रक्रिया 2020 आवंटन पत्र प्रथम काउंसलिंग, एक काउंसलिंग कंप्लीट हो गई। और यहाँ आप समझ सकते हैं लिखा है प्रथम counselling Uttar Pradesh state medical faculty. आप जब नीचे इसकी तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपकी पूरी डिटेल होगी और यहाँ पर आपको दिखेगा कि आपने ये चयन बताया जाएगा आपको कि चयन किस आधार पर आपका ये किया गया है। आप देखिए यहाँ पर जो चयन किया गया है वो किस आधार पर किया गया है, इसका विवरण यहाँ पर आपको दिया गया है। आप देखिए इस जगह पर यहाँ आपको दिया गया कि किस आधार पर चयन किया गया है और बताया गया है उसके बाद कि ये जो आवंटन पत्र है ये नियमा नियमानुसार प्रवेश किया जाता है। ये प्रवेश पूर्णतः अस्थायी है। प्रवेश के लिए आप प्रवेश पत्र आवंटन पत्र डाउनलोड कर दिनांक चौबीस बारह चौबीस बारह तक जो है आप क्या कर सकते हैं, संबंधित प्रशिक्षण केंद्र पर जाकर तत्काल प्रवेश ले लें और किसी भी दशा में तिथि बढ़ाई नहीं जा सकेगी। देखिए, इनको विद्यालय जो आवंटित हुआ है वो diploma in x-ray technician हुआ है और कौन सा किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी जो है इनको लखनऊ की हो गई। अब आपको कौन कौन से दस्तावेज ले जाने हैं तो और वीडियो की जरूरत नहीं, इसी वीडियो में आप देखिए पूरा विवरण है यहाँ पर, आप समझिए। पहला है शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र और प्रशिक्षण शुल्क जो आपका है। फिर उसके बाद योग्य योगदान के समय निम्नलिखित प्रमाण पत्र मूल, मूल का मतलब है ओरिजिनल, और प्रमाण पत्र प्रमाणित छायाप्रति यानी जो अटेस्टेड छायाप्रति यानी फोटोकॉपी होगी उसको ले जाना होगा। हाई स्कूल का अंक प्रमाण पत्र और अंक और प्रमाण पत्र दोनों। फिर इंटरमीडिएट में रसायन विज्ञान और भौतिक विज्ञान, जीव विज्ञान अथवा गणित से उत्तीर्ण इंटरमीडिएट परीक्षा का अंक आपको ले जाना है। और यदि आपके द्वारा प्रस्तुत प्रमाण पत्रों में किसी भी प्रकार की अनियमितता पाई जाती है तो आपका प्रवेश निरस्त कर दिया जाएगा। ये चीज़ हो गई। और आवंटन प्रपत्र आपको ले जाना है, सक्षम अधिकारी द्वारा आरक्षण संबंधित यानी castecertificate ले जाना है। उसके बाद प्रशिक्षण में यदि कोई भत्ता आपको दे नहीं होगा, यह केवल प्रशिक्षण में इसकी राजकीय सेवा में कोई संबंध नहीं, यानी ये कोई नौकरी नहीं है, ये सिर्फ आपको प्रशिक्षण दिया जा रहा है। अब देखिए वही फीस आपको बताई गई जो मैंने बार-बार आपको अलग-अलग वीडियो में बताया। अब स्टाम्प पेपर पर आप लोग सभी लोग बात कर रहे थे कि स्टाम्प पेपर जो है में क्या लिखा जाएगा, तो यहाँ आपको बताया गया है। देखिए दस रुपये का स्टाम्प बनेगा, उस पर घोषणा की जाएगी कि मैं शपथ पूर्वक घोषणा करता हूँ और ये चीज़ पूरी लिखी जाएगी। इसके बाद देखिए यहाँ पर अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र अपने, अ, प्राप्त करने के उपरांत जमा किए गए शुल्क की रसीद की छायाप्रति, अ, एडमिशन स्लिप जो भी है उसको, अ, पर भेजना सुनिश्चित करें, जिसको भविष्य में संबंधित कार्य हेतु उपयोग किया जा सके। तो इसको इस मेल पर जो आप शुल्क जमा करेंगे प्रवेश लेने करने के उपरांत, यानी जो आप डीडी या जो भी चीज़ बनवाएंगे उसकी स्लिप जो है आपको इस पर मेल भी करनी होगी, आप समझ लीजिए। और फिर उसके बाद ये पूरी की पूरी प्रक्रिया है, आप समझ गए होंगे। अगर कोई डाउट होंगे तो हम आपको अगले वीडियो के माध्यम से अवश्य बताएंगे। फिलहाल आप डाउनलोड करिए अपना जो है आवंटन पत्र, और जिनका सिलेक्शन हो गया उनको हार्दिक बधाई, उनके उज्जवल भविष्य के लिए हार्दिक बधाई। और जिनका नहीं हुआ हो पाया है वो वेट करें सेकंड काउंसलिंग का और जुड़े रहें हमारे चैनल से। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।